हरा हरा शंकर जहय जह representation हरा हरा शंकर तर ऺजुप थीन वर्षोट के हिस दिन वरत करने से भुक्ति का हर मुशकिल काम आसान हो जाता है मासिक त्योहरों में शिवरात्री का वरत और पूजन का बहुत महत्फ होता है शिवरात्री शिव और शक्ति के संगम का एक पर्व है हिंदू पंचांक के नुसार हर महिने कृष्ण पक्ष की दिन मासिक शिवरात्री मनाई जाती है ये परव ना केवल उपासक को अपनी इंद्रियों को नियंतरित करने में मदद करता है बलकि उसे क्रोध, ईश्या, अभिमान और लाला जैसी भावनाओं को रोकने में भी मदद करता है मासिक शिवरातरी हर महीने मनाई जाती है शासर के नुसार सापताहित त्योहरों में भगवान शिव को सुमबार का दिन समर्पित किया गया है हिंदु धर में मासिक शिवरातरी का अपना अलग ही महत्व है जहां शिव के भक्त साल में एक बार बड़ी ही धूमधाम से महा शिवरातरी मनाते हैं शिवरातरी प्रारम 12 अक्टूबर 2023 शाम साथ बचकर चोओन मिनिट पर मासिक शिवरातरी का अवरत 13 अक्टूबर 2023 शुकरवार के दिन रखा जाएगा इस दिन साधक को भगवान शिल्प की पूजा करने से शुक फलो की प्राप्ति होती है शिवरात्री के वरत की महिमा से तो सभी भली भारती परिशित है लेकिन हर महिने आने वाली मासिक शिवरात्री का वरत भी बहुती परभावशाली माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि मासिक शिवरात्री में वरत उपवास रखने और भागवान शिव की सच्चे मन से अराधना करने से सभी मनोकामनाय पूरी होती है इस दिन वरत करने से हर मश्किल का रियासान हो जाता है और जाता कि सारी समस्यां दूर होती है मासिक शिवरातली के दिन की महिमा के बारे में ये भी कहा गया है कि वो कन्याएं जो मनोवांचित वर पाना चाहती है इस वरत को करने के बाद उन्हें उनकी इच्छा नुसार वर मिलता है और उनके विवहा में आ रही रुकावटे दूर हो जाती है शिपुरान के अनुसार जो भी सच्छे मन से इस वरत को करता है उसकी सारी इच्छाएं पूरी होती है हर महीने आने वाले स्पर्व को प्रतेक संपरदाय के हिंदूों द्वारा मनाय जाता है हम में से कहीं लोग मासिक शिवरात्री का वरत भी रखते हैं वो भग जो मासिक शिवरात्री करने की इच्छा रखते हैं उन्हें मासिक शिवरात्री का प्रारंभ मा शिवरात्री के दिन से करना चाहिए इस वरत को महिला और पुरुष दोनों ही कर सकते हैं शद्धालूर कुम शिवरात्री की रात को जाकर शिव की पूजा करनी चाहिए। तो आई ये जानते हैं मासिक शिवरात्री पूजा विधी के बारे में विस्तार से। मासिक शिवरात्री वाले दिन आप सुरुदे से पहले उठकर स्नान आदी कर लें अब आप किसी मंदिर में जाकर भगवान शिव और उनके परिवार मापार्वती, श्री गनेश, कार्तिके जी और नंदी जी की पूजा करें सबसे पहले आप शिवलिंग का रुद्राविशे जल, शुद्ध घी, दूद, शक्कर, शहर, दही, आदी से करें ऐसी मानेता है कि रुद्राविशे करने से भूलेनात अत्यंत परसंद हो जाते हैं अब आप शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा और शिवल चड़ाएं, ध्यान रहें कि बेलपत्र अच्छी तरहा साफ होना चाहिए अब आप भगवान शिव की धूप, दीप, फल और फूल आदी से पूजा करें शिव पूजा करते समय आप शिव पूरान, शिव स्टुटी, शिव अश्टक, शिव चालीसा और शिव श्लोक का पाठ करें संध्या के समय आप फलाहार कर सकते हैं, उपासक को अन ग्रहन नहीं करना चाहिए अगले दिन भगवान शिव की पूजा करें और दानादी करने के बाद अपना अपुवास खोलें इस बात का ध्यान रखें कि वरत और उसका उध्यापन विधिवत तरीके से किया जाना चाहिए शिव रात्री की पूजन समय मध्धेरात्री के समय होता है भगवान शिव की पूजा रात को बारा बजे के बात करें और पूजा के समय शिहनुवान चलिसा का पाड़ भी करें ऐसा करने से उपासक की आर्थिक परिशानिया दूर होती है यदि कोई भी सच्चे मन और पूरी निष्ठा से भगवान की पूजा और उनका स्मरण करेगा उससे मनवानचित फल अवश्यक्राप्त होगा आपको बता दें कि इस दिन सफेद वस्तों का दान करने की अधिक महिमा होती है जिससे आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी ये भी कहा जाता है कि मासिक शिवरात्री के दिन शिव पारवती की पूजा व्यक्ति को हर तरह के कर्जों से मुक्ति जिलाता है पुराणे कताओं के अनुसार भगवान शिव महा शिवरात्री के दिन मध्यरात्री के समय शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे इसके बाद सबसे पहले भगवान भ्रम्मा और भगवान विश्णु ने उनकी पूजा की थी उस दिन से लेकर आज तक इस दिन को भगवान शिव जनम दिवस के रूप में बड़े ही धुमधाम से मनाया जाता है इस दिन शिव पूजन का खास महत्व है बहुत से पुराणों में भी शिवरात्री व्रत का जिक्र किया गया है शास्त्रों के अनुसार अपने जीवन के उधार के लिए माता लक्ष्मी, मासरस्वती, मागायत्री, माता सीता, पारवती जी तथा रती जैसी बहुत सी देवियों और रानियों ने भी शिवरात्री का ब्रत किया था मासिक शिवरातरी जीवन में सुख और शांती परदान करता है और भगवान शिव की कृपा दृष्टी से उपासक के सारे बिगड़े काम बन जाते हैं ये वरत संतान प्राप्ति रोगों से मुक्ती के लिए भी किया जाता है